वेल 1990 की बात है 13 साल के बच्चों ने जो की 7th क्लास में पढ़ते थे उन्होंने stocks का एक ऐसा portfolio बिल्ड किया जिसने 99% fund managers को beat कर दिया मलब 99% mutual funds उस portfolio के समने beat हो गए in fact S&P 500 जो US का एक index है उसने उस portfolio के comparison में मलब अगर आप देखोगे portfolio के return 2 साल की तो वो थी 70% की और S&P 500 index की जो performance थी वो थी 26% की मलब S&P 500 ने 26% का return दिया 13 साल के बच्चों ने जो stocks का portfolio मनाया उसने 70% का return दिया अब आप है सोच रहोंगे ऐसा कैसे हो सकता है same बात पता लगी Peter Lynch को जो की legendary investor है उस time पर वो 14 billion का fund समालते थे अब 14 billion dollar का जो वो fund समालते थे उन्हें पता लगा कि बच्चों ने S&P 500 को इतनी बुरी तरीके से पचार दिया 99% fund managers को पचार दिया ऐसा कैसे हुआ उन्होंने उन बच्चों को invite किया अपने office में pizza party के लिए अब बच्चे गए उन बच्चों से पूछा गया उनकी class teacher भी थी वहाँ पर तो class teacher से भी पूछा गया ऐसा कैसे हुआ ये stocks का portfolio उन बच्चों ने कैसे बनाया तो teacher ने बोला कि मैंने इने दो points दिये थे उन दो points की basis पर इन बच्चों को selection करना था stocks का पैरा point ये था कि आप सिर्फ उनी companies को select कर सकते हो जिनके product और service के बारे में आप एक line में बता पाओ जैसे बच्चों ने select किया Pepsi को तो Pepsi को जैसी उनने select किया तो आप सब को पता है Pepsi क्या करती है cold drinks बनाती है बच्चों ने भी बोला भी Pepsi cold drinks बनाती है तो टीचर ने का ठीक है फिर आप Pepsi को select कर सकते हो similarly उनने बोला भी Walmart तो जब Walmart बोला तो उनने का Walmart क्या है उनने बोला Walmart के पाँ सूपर मार्केट होती है तो simply सूपर मार्केट में जाके आप शॉपिंग कर सकते हो तो एक line में बता दिया है वो company क्या करती है similarly बच्चों ने लिया एक ऐसा product gap अब gap क्या करती है gap fashionable close बनाती है यही से second point आ जाता है टीचर ने बोला ठीक है आपने product और service हमें बता दिया company क्या करती है उस company के product और service आपको पसंद भी होने से ही है ऐसा नहीं है कि आप बोल रहे हो gap अब gap के कपड़े आपको पसंद नहीं तो बच्चों नहीं नहीं हमें gap के कपड़े पसंद है similarly उन्होंने बोला कि भई हमें जो pen और marker हम use कर रहे है यह जो company pen मनाती है यह हमें बड़े पसंद है उन्होंने एक दो स्टॉक्स और लिए अच्छा ऐसा नहीं था कि सारे स्टॉक्स चल गए पीटर लेंज ने जए पोर्टफोलियो को स्टेडी किया तो उसमें एक ऐसा स्टॉक था सवाना फूड्स वो उस टाइम डूरेशन में दो साल में 38% करेक्ट हुआ था तो उन्होंने बच्चों से पूछा आपने ये स्टॉक क्यों पिक किया भई वो स्टॉक नहीं चला तो उसने पफॉर्म नहीं किया तो पूछा गया तो फिर उन्हें पता लगा कि यहां पर बच्चों ने रूल ब्रेक किया था वहाँ पर सेकंड रूल जो था उसे ब्रेक किया गया उन्हें वो प्रडॉक्ट्स अच्छी न लगते थे उस कंपनी के उन्होंने थोड़ी सी स्टेडी कर लिए जब अब क्या होता है टीचर कुछ होमवग देती है तो बच्चे क्या करते है थोड़ा सा पढ़ाई कर लेते है उन्होंने ना इन्वेस्टर्स डेली पढ़ लिया था तो उन्होंने रिपोर्ट पढ़ने के बाद वहाँ पर एक स्टॉक का नाम लिखा हुँ था तो इसलिए उसे पिक कर लिया जो लोग टेकनिकल एनलेसेस करते हैं उन सबसे वेटरेन बच्चों का पोर्टफोलियो था तो अब आज की रेट में हम 2023 में खड़े हैं हम क्या करें हम भी उन्ही बच्चों का जो माइंड सेट था वही पोर्टफोलियो बनाने की अपरोच थी उसे फॉलो करें वेल डेफिनिटली जो प्रटफोलियो आपको पसंद है वो कंपनी अच्छे आपको रिटरंस दे सकती है अब यही से हम वापिस से अपनी इस सिरीज पर आ जाते हैं जो हम 40 दिन की सिरीज की बात कर रहे हैं आप एक ऐसी फिनाइशल ट्रांस्फर्मिशन सिरीज की अंदर हो जो हम स्टेप बे स्टेप आगे बढ़ने की बात कर रहे है आज का टॉपिक डेफिनेटली है कि कैसे बेस जोक्स पिक करे रहे है बन क्या यह स्ट्राइटेजी बहुत अच्छी है चलिए समझते हैं एक्जामपल ले लेते हैं राहूल का अब राहूल को जब यह बात पता लगती है कि बही उन कम्पनी के प्रोट्स खरीदो जो आपको पसंद है जिनके बारे में आप जान सकते हो जिनको आप डिस्क्राइब कर सकते हो एक लाइन के अंदर तो वो यह इंटरनेट पे और भी बहुत लोगों से सुन लेता है कि ऐसी कम्पनी के प्रोट्स खरीदो जिन कम्पनी के प्रोट्स आपको पसंद है अब राहूल क्या करता है वो सुबह सुबह देखता है कि वो कौन सा टूथपेस यूज़ कर रहा है वो देखता है मैं पैफ सुडेंट यूज़ कर रहा हूँ अब वो लक्से नहारा होता है उसके पिताजी बोलते है नहीं नहीं लक्से नहीं नहींगे अब हमाम यूज़ करेंगे उसकी मम्मी बोलती है हमाम नहीं हम डव यूस करेंगे वो सब के नाम लिख देता है लक्स, हमाम, डव सब लिख देता है उसके बाद वो देखता है नहने के बाद कि उसकी मम्मी कपड़े दो रही है वो रिन यूस कर रही है उसकी बहना के बोलती है नहीं नहीं वील सस्ता पड़ेगा वील यूस कीजिए तो वील का नाम लिख देता है इसी तरीके से वो कई सारे प्रोड़क्स का नाम लिख देता है उसे पता लगता है यह सारे प्रोड़क्स एक ही कमणी बनाती है वो है हिंदुस्तान यूनिलिवर और वो कहता अरे यह तो बिलकुल एक दम से ना वो बल्ब जल गया एक कंपनी जिसके हम प्रोड़क्ट्स यूज करते हैं जिसके प्रोड़क्ट्स हमें पसंद है उसके शेर खरीद लेते हैं तो क्या यह अप्रोच काम करेगी और यह रिटरंस देगी देखो आप लोग ना पैसा बनाना चाबते हो इसलिए आप यह वीडियो देख रहे हो यह स्टोरी का कोई सिगनिफिकेंस नहीं अगर पैसा ना बने तो अगर आपको पैसा बनाना है तो यह वीडियो अक्चुल में आपके काम आने वाली है अब बड़े धान से सुनना अब रहुल ने क्या किया रहुल ने सिंपली हिंदुस्तान उनिलिवर के शेर्स खरील दिये अब कंपनी कैसी है कंपनी डेफिनिटली बहुत अच्छी है बट क्या अब मान लेते हैं इस बात को 6 महीने हो गए तो क्या हिंदुस्तान उनिलिवर ने कुछ रिटर्न दिया भी उसे रहुल को आप कोगे 6 महीने में तो सिर्फ कुछ भी नहीं हुआ आज की रेड में भी अगर हम देखें तो 6.5% उटा हुआ है 6 महीने के अंदर almost no returns ultra negative returns है तो क्या हिंदुस्तान उनिलिवर बिकार कंपनी हो गई नो हिंदुस्तान उनिलिवर बिकार कंपनी नहीं है बट क्या 6 मेनी के expectation रखना है ठीक है आपको भी depend करता है 6 मेने के अंदर भी अच्छी returns में सकती है आपको example दूँगा भी क्योंकि अब रहुल अपने friends को बोलता है कि भी मैने हिंदुस्तान उनिलिवर में इन्वेस्ट किया उसका एक friend बोलता है तू पागल है हिंदुस्तान उनिलिवर में इन्वेस्ट किया इससे बढ़िया तो क्या करता तू Vodafone के shares खरीद लेता अगर तू Vodafone के shares खरीद ता तो 6 महीने में तेरा पैसा डबल हो जाता क्योंकि अगर आप यहां पर देखोगे तो almost 6 रुपे साड़े 6 रुपे से जो प्राइस है almost 14 रुपे पहुँचके है Vodafone का तो आपकोगे double से जज़ादा returns आगी तो पैसा double हो गया अब वो रहूल confused जाता है क्या मैंने गलती तो नहीं कर दी मैंने हिंदूस्तान यूनिलिवर का share खरीदा मेरा तो पैसे नहीं बढ़ा मेरे दोस्त का पैसा तो double हो गया उसका एक और फ्रेंड उसे मिलता है अरे तू क्या गर रहा है मुझे तो टेप आई थी मुझे टेप आई और मुझे पता लगा सुजलोन एनरजी इसका share भाग सकता है मैंने 6 महीने पहले अब क्या होता है न हम क्या कर रहे हैं सारा back tested data देख रहे है 6 महीने पहले अगर आपको guaranteed कहीं लिखा हुआ दिग गया अब future देख सकते हो 6 महीने चोड़े एक दिन का भी देख सकते हो तो आप इस दुनिया के सबसे मीराद नहीं बन सकते हो पर ठीक है उसके friend को tape आई उसने देखा जी सुजलोन का share 8-8,5 रुपे का है उसने इसमें इन्वेस्ट कर दिया और उसने बोला भईया यहां पर देखो 3,5-3,5 रुपे का share लगबख 37 रुपीस, 38 रुपीस का हो गया तो मेरे तो मज़े आ गए रहूल कहता है यार मैं क्या कर रहा हूँ मैं तो बेवकूफ हूँ बिलकुल यहां पे लोगों का पैसा double, triple हो रहा है और मैं बिलकुल बेकार हूँ मैं तो बिलकुल बेवकूफ हूँ अब क्या होता है न जो लोग fundamental analysis करते हैं अच्छी कमनी spec भी करते है फिर वो कहीना कहीना demoralize हो जाते है क्योंकि वो देखते हैं कोई penny stock बहुत ज़दा बढ़ गया दुगना तिगना दस गुना पैसा हो गया लोगों का तो लगता है हम कुछ गलत तो नहीं कर रहे अब इसके बाद से यहां से यह video शुरू होती है what you should do क्या सुजलोन में invest करना बिलकुल बेवकूफी है या हिंदोस्तान यूनिलिवर में बेवकूफी है कैसे करें आइए समझते हैं मेरे दिमाग में न दो अप्रोच होती है जब भी मैं किसी स्टॉक के बारे में मलब इंवेस्ट करने के बारे में सुचता भी हूँ तो अब दो अप्रोच के नमबर वन अप्रोच होती है valuation अब यह सिर्फ स्टोक की बात नहीं है मैं अगर कोई रियल स्टेट में भी इंवेस्पेंट करता हूँ मानलो कोई plot खरीद रहा हूँ कोई land खरीद रहा हूँ तो यह तो देखने ही पड़ेगा न वो महंगी मिल रही है, सस्ती मिल रही है और महंगी और सस्ती के लिए बहुत सरे factors होते हैं, बहुत सरे parameters होते है रियल स्टेट में थोड़ा सा अलग होता है ना, stock market के अंदर आप ratio analysis कर सकते हैं आप ratio analysis के उपर, मैं आपको genuinely बता रहा हूँ हमने internet पर best video बनाई हुई है और मुझे देखकर हैना नहीं हुई मैंने आज चेक किया, उस video पर सिर्फ 4,000,000 views है मैं आपको genuinely बता रहा हूँ उस video को देखना बलब किसी paid course के अंदर भी ना उस level की आपको knowledge नहीं मिलेगी, शायद ही आपको मिले fundamentals के अंदर, जो उस free video में है बलब उस free video पर सिर्फ 4,000,000 views है बलब वो underrated video है, आप उस video को देख सकते हो आई बटन पर लेंके जाके जरूर देखना और अगर अच्छी लगे तो comment भी करना मुझे पता लगेगा, क्योंकि यह महना लगती है न वीडियो बनाने में तो आप उस video को देखिए, ratio analysis, fundamental analysis का एक बहुत बड़ा पार्ट है आपको सारे ratios के बारे में detail में बतायों को वीडियो में अब आज हम जो parameter को समझ रहें, एक तो मैं देखता हूँ, valuation भई, share है, वो सस्ता है महंगा, यह तो देख लिए हम अगर मैं airlines खरीद रहा हूँ, हिंदुस्तान Unilever खरीद रहा हूँ, ITC खरीद रहा हूँ या फिर आप yes bank खरीद रहे हो, वो आपके लिए महंगा है सस्ता है अब मैं लोगों को, लोगों से अगर पूछू हूँ, तो लोगों से अगर मैं directly एक सवाल पूछो, MRF महंगा शेर है, सस्ता शेर है तो MRF तो यार, एक लग का शेर है, यह तो महंगा हुआ ना, ITC सस्ता हुआ, ऐसा नहीं होता आपको P ratio के हिसाब से, और भी बहुत सरे parameters के हिसाब से देखकर बताना होता है, कि valuation ठीक है नहीं है एक लाख रुपे का शेर भी सस्ता हो सकता है, और दस रुपे का शेर भी महंगा हो सकता है आपको यह कैसे, यह आप return देखो ना, मैं simply एक बात बोलता हूँ, अरे आपके stock ने 100% की return दी, 100% का मतलब है double हो गया ठीक है ना, तो अगर वो एक लाख रुपे का था, तो आपने एक share खरीदा था, आपके पास एक share था, अरे उसकी return 100% की तो एक लाख रुपे या दो ला shares थे, अब यहाँ पर 10,000 share का क्या फायदा, 10,000 share अगर आपको 50% की return दे रहे हैं, तो भाईया आपके एक लाख रुपे के डेले लाख ही तो हुआ है, तो return देखिए, आप percentage of return देखिए, अब यह मत देखो कि भी एक लाख का share है, 200 रुपे का share है, 200 रुपे का share है, लोग क् यह तो 200 रुपे का, यह तो 200 का हो सकता है, एक लाख का, तीन लाख का थोड़ी हो, है ना, तो लोग इस तरीके से सोचते है, मैं आपको अभी कुछ बहुत बढ़िया बताऊंगा इस वीडियो में, क्योंकि एक तो होता है, valuation, अब जाधतर लोग सिब यहीं पर रह जाते है हम value investor बनेंगे, Warren Buffet value investor है, इंटरनेट पर लोग value investing की बात करते हैं, then there is something called momentum, momentum बोल लीजे, आप trend बोल लीजे, अब trend का मतलब क्या होता है यार, मैं एक stock में तब entry करूँगा, जब वो अपने uptrend में होगा, और तब तक उसमें रहूँगा, जब तक वो अपने uptrend में मैं genuinely बता रहा हूँ, मुझे यह approach बहुत अच्छी लगती है, बट इसमें problem है, problem क्या है, कभी-कभी क्या होता है, stock थोड़ा सा correct होता है, आपका trend change हो जाता है, आपका downtrend confirm हो जाता है, और लोग कहते है, जाधा तर तो ऐसा होता है, कि downtrend हुआ, तो share काफी नीचे आ जाता है तो जो momentum वाले trend invested है, वो दुबारा से उसमें invest करता है, जब वो अपने uptrend में जाता है, बट फिर कभी-कभार यह वली opportunities छूट भी जाती है, बट value investor क्या करता है, वो गिरने पे भी निकालता नहीं है, वो कहता है, मैंने तो 10 साल, 15 साल, 20 साल के लिए invest किया हुआ है, भूल आपका horizon क्या है, अब मैं आपको दिखाता हूँ, मेरी बात को समझना, माल लेते हैं किसी को एक stock की recommendation आई थी, tip, tip पर invest करना बेकार होता है, लोग कहते हैं, tips पर invest मत करो, बिल्कुल सही बोलते हैं वो लोग, tips पर invest मत करो, बट अगर कोई tip आई है, तो एक बार उसे analyze कर लेत मैं पहले momentum और trend की बात कर लेता हूँ, क्योंकि अभी हम हमें पर continuation में है, हमारा trend ब्रेक हो जाएगा वरना, तो हम trend की बात कर रहे थे, तो एक देखो क्या है कि technicals को भी समझना जरूरी है, कुछ लोग क्या होता है, नहीं मैं तो सिफ fundamentals वाला बंदा हूँ, कुछ लोग कहें आजाए, basic आपको support resistance पता हो, आपको trend पता हो, breakout क्या होता है, यह पता हो, breakdown क्या होता है, यह पता हो, यह इतनी सी technical analysis सीखना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आप stocks में invest कर रहे हो, अगर आपको बिल्कुली silent investor बना है, तो mutual fund बहुत बढ़ी है, ETF की बढ़ी है strategies दे रहे है कि आप returns देख रहे हो, market गिरने पे भी आपका portfolio positive रहता है, तो वो videos देखो, बहुत काम आएंगी, वर आप stocks को क्यों select कर रहे हो, क्योंकि आप चाहते हो, यार मुझे पिडिलाइट जैसे returns मिले, हम, पिडिलाइट की बात करते हैं, हम बात करते हैं, Titan company की, तो ऐसी company जो multi-wagger हुई है, मला आपको हो गया, 10-15 रुपे से कोई share पच्चिस सो भाग गया है, तो amazing returns है, होते हैं ऐसे stocks, बड़िने, पिक कैसे करोगे, fundamental के basis पे, कई सारे लोग आपको वो लेंगे, फिर छोटी company में investment ही मत करो, आप nifty-fifty में ही रहो, फिर nifty-fifty में तो आपको इतनी छोटी टॉपिक हो सकता है, turn arounds basically क्या होता है, ऐसी companies, जो एक certain time period तक अच्छा नहीं कर रही होती, फिर वो एकदम से turn around हो जाता है, मैं लोग company बहुत अच्छा करने लगती है, फिर अगर company अच्छा करेगी तो share price भी भागेगा, तो उसके उपर एक लगसे video बन सकती है, आज मैं आ पैसा लगाया जा सकता है, तो आप थोड़ा सा क्या करोगे, माल लीजे, आप चार्ट खुलोगे, और चार्ट पर आके क्या देखोगे, कि मैं एक simple सा indicator apply कर लेता हूं, मुझे कोई trend line नहीं आती, आपको ज़्यादा कुछ नहीं आता है, इंडिकेटर क्या होता है, help के अब ये downtrend में चल रहा है, जब ये, यहाँ पर मैंने एक indicator लगाया हुआ, super trend, simple एक super trend indicator, तो आपने का नहीं है, जब ये uptrend में आएगा, और uptrend में भी जो भी candle look high break करेगा, तो मैं entry करूँगा, तो उस ते में माल लीजे, आपने यहाँ पे गई, 8 रुपे, 40 पैसे, in fact उस candle break करेगा, उसका low break होते ही, मैं out हो जाओंगा, वहाँ पर आपका थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है, देखो, आप ऐसे stock को pick कर रहे हो, जब वो एक penny stock है, penny stock के अंदर, मैं आपको recommendation नहीं दे ला, यहाँ पर कोई recommendation नहीं है, आपको ये समझा रहो, penny stock में सबसे बड़ा drawback penny stock का यह है, कि अगर gap down हुआ अगले दिन, market के अंदर lower circuit लग गया, तो आप निकल नहीं पाओगे बाहर, मैं खुद penny stock में कोई investment नहीं करता, यह सब देखने के बाद भी अगर आप मुझे बोलोगे, आप penny stocks बता दीजाए मैं, तो मैं बोलूँगा, मेरा कोई penny stock में interest ही नह है, वो जाना नहीं चाहिए, यह मेरा पहला rule है, तो कई सारी चीजे है, मुझे knowledge होने के बाद, जूद भी मैं उसमें बहुत दा हाथ नहीं डालता, reason क्या है, capital नहीं जाना चाहिए, कम बन जा है, पैसा कोई दिक्कत नहीं है, तो मेरे लिए क्या है, मैं एक थोड़ा सा safe investor ह है, clearly मुझे पता है, penny stocks में multiply होता है बहुत तकड़ा, but penny stocks मैं fan नहीं हूँ, but कई लोगा penny stocks में बहुत पैसा बनाते है, तो ठीक है, बड़ वो पैसा बनाते है, अगर आपको भी interest है, तो कम से कम आपको इन चीज़ों का धेहन रखना है, कि या ठीक है, uptrend में आया stock मैं यह आठ रुपे का 10 हो गया, मिरको भी नहीं निकलना, यह 10 का 15 हो गया, तब भी मुझे नहीं निकलना, मुझे कब निकलना है, जब यहां पर जाके एक downtrend confirm हुआ, और यह confirm हुआ, यह confirm नहीं हुआ, basically, क्योंकि जिस candle ने break किया अगले दिन, उसका low break नहीं हुआ, but anyways, आप यहां इंटरी मारी, तो 25 रुपे से लेका, 37 का हो गया, तो अभी भी इसने क्या आपको exit दे दिया, इसने exit नहीं दिया, अभी यहां पर यह क्या दिखा रहा कि 32 के नीचे आएगा, तो आप भार निकल सकते हो, अगर आप 32 के नीचे भी निकलते हो, और आपने एंटरी यहां पर इंदोस्तान यूनिलिवर ही चूज करो, बड़ उसे कब चूज करो, एक्जामपल यहां पर है, तो अगर आप 6 महीने पहले की बात कर रहे हो, तो यहां डाउन ट्रेंड में चल रहा था, क्यों हाँ डालू मैं, अब यहां पर जाके इसने एक अप्ट्रेंड कंफर्म किया ठीक है, मैं इसमें बैठा हूँ, अगर इसने अपना डाउन ट्रेंड कंफर्म कर दिया, मैं फिर आउट हो जाऊँगा, आप को गयार एक अच्छे स्टॉक में बार बार एंटरी, बार बार आउट, थोड़ा सा ट्रेडिंग वाली न अप्रोच लानी पड़ेगी, बात य चे महीने एक एक साल तक ना यह हमने वन डे का टाइम फ्रेम लगाया हूँ, वन डे के टाइम फ्रेम पर अच्छे स्टॉक साल साल भर अप्टरेंड में रहते हैं, तो मैं प्रॉफिट ही नहीं बुक करूंगा, मैं प्रॉफिट से भी तो नहीं ललचाऊंगा, कई लोग से भी तो ललचाते हैं, मेरा पैसा डबल होगे, मैं तो आउट हो रहा हूँ, क्यों भई, अगर स्टॉक अच्छा कर रहा हो, तो पांच गुना भी ग्रो हो सकता है, तो पॉइंट यहां पर यह है, कि अभी नहीं, आप एग्जेंपल अभी आप कहते हो, ठीक है, यह वाले मूव्स मिल सकते हैं, जैसे यहां पर आप देखिए, यहां पर गया, ठीक है, अप ट्रेंट आया, यहां पर आके इसने दुबारे से सपोर्ट लिया, उसके बाद प्राइस ऊपर गया है, यहां पर आके इसने आपको आउट कर दिया, आपने माली जैए इस मूव को बड़े-बड़े moves भी मिल सकते हैं अब ये जो stock है ना हिंदुस्तान उनिलिवर है बहुत बड़ी company है अब क्योंकि बहुत बड़ी company है बहुत बड़ी company का stock double होने के लिए उस बहुत बड़ी company को double होना पड़ेगा तो छोटी companies मैंने आपको starting में भी बताया था जो large cap companies होते हैं अब ये large cap company है large cap में थोड़ा सा fight है mid cap में थोड़ी कम fight है small cap में और कम fight है वो आपको खुद देखना है अब ये clear है कि consistent basis पे ऐसी company अगर मैं आप पे monthly time frame पर देखूँगा न तो बहुत बड़े-बड़े moves definitely देखे होंगा अब ये एक uptrend देखिए आप अब आप अपने हिसाब से कर सकते हूँ मैं आपको ये recommend नहीं कर रहा daily time frame तो minimum है बढ़ अगर आप monthly time frame के हिसाब से चलो तो यहाँ पर देखिए 200 रुपे का share आज 2500 रुपे पर खड़ा है ये दस गुना पैसा होता है अब ये कब हुआ है ये 2009 से अपने uptrend में है इसने इस uptrend को तोड़ा नहीं यहाँ पर जाके अब ये downtrend में आया monthly time frame पर ठीक है थोड़ी से technicals अगर आपको आती है अब हम आ जाते हैं जो important चीज थी and that was valuations को समझना अब देखो आप valuation में कहता हूँ खुछ से निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है कोई promotion नीए कोई recommendation नीए मैं आपको बता रहा हूँ कोई भी आप screener ले लिजए internet पर और यहाँ पर हाँ आपको score देख जाएगा example आप MRF देखते हो आपको लगता है MRF एक लाग रुपे का है क्या यह महेंगाई सस्ते valuation थोड़ी सी high आ रही है हिंदुस्तान यूनिलिवर की बात करते है अब आप यहाँ पर देख सकते हो भई चौबिस सो सतर पिस सतर के असपास का प्राइज इसका valuation यहाँ पर हाई देख रही है तो यह कुछ internet पर screener देखिए आप check कीजे valuation हाई है नहीं अब आप अपने stocks को और फिल्टर कर सकते हो तो screeners का यही फायदा होता है कि आप एक filter लगा सकते हो तो हम stock screener पर जाते है example के लिए ठीक है आप safe रहना चाते हो आप safe चलना चाते हो तो आप के तो भी मैं nifty hundred में invest करूँगा बहुत जो इंडिया की top hundred companies है उनमें invest करूँगा अब यहाँ पर इन companies के अंदर जाकर आप क्या देखते हो example किसी को Asian paints पसंद है आपको पसंद है ठीक है आपके तो भी मैं घर में इशन paint से paint कराता हूँ बट आप एक valuation parameter देख लीजे अगर आपको valuation अभी हाय दिख रही है तो आप अभी इसमें investment कीजे रुख जाएए कोई बात नी आपके पस limited पैसे आप 100 companies में से आपको 2, 4, 5 companies मिलती है सवाल आता है मैं कितनी companies में एक साथ investment करना चाहिए maximum 10 या 12 और फिर एक ही sector में पैसे मतलगाना भाई एक ही sector में मालो आप IT में heavily invested हो IT में अगर अच्छा performance नहीं आया है कुछ ऐसा law आगया जो IT के लिए अच्छा नहीं है तो आपके सारा अगा सारा पोर्टफोलियो तो बेटर क्या है कि आप पहले valuation चेक करो अप अप्रोच steps दे देते हैं आपर कि क्या कर रहा है आप ratio analysis में आपको वीडियो दिया है वो आपको ज़रूर देखना है step number one क्या है हम एक list बना दिये आप Nifty 100 से company निकालो है Nifty 500 से निकालो हो आपकी choice है आप क्या companies निकालोगे वो companies step one में उन companies के list बनाओगे जो fairly valued है over price नहीं है fairly valued अब fairly valued अब problem क्या अगर हम से fairly valued देखकर पैसा लगा देंगे तो कई बार क्या होता है ऐसा एक बहुत बड़ा duration आता है कि company returns नहीं देती मैं example दिखाता हूँ याप editor chart लगा देगा तो क्या है कि ITC ने भी नए काफी time तक struggle किया वो 200 रुपे के असपस अटका रहा बड़ा ही नहीं 200, 200, 180 तो एक range के अंदर ITC आके फज़ गया उस time पर वो fairly valued था बट अब step 2 आता है हमने एक list बना ली fairly valued companies की step 2 जो list है आप उसे सिर्व ऐसे मत list रखिए अपने demate account के अंदर उसकी एक watch list बना दीजे कि आप उन stocks को देखते रहे आप बहुत सारे stocks नहीं देख सकते इसलिए मैंने 10-12 बोला फ्री में जाके अपने demate account खुलवा सकते हैं link आपको description और comment box में मिल जाएगा so आप check कर लीजे जो भी आपको broker अच्छा रखता है उनके साथ आप जाके अपने free demate account खुलवा सकते हैं in fact बहुत सरे brokers जो हैं वो reference earn के थूँ भी आपको एक earning opportunity देते हैं कि आप reference earn करके भी पैसा कमा सकते हैं so आप definitely अपना account खुलवा लीजे उसके बाद अगर आप किसी भी अपने friend को recommend करते हो you can also earn through reference earn यहाँ पर आपने watch list बना ली अब step 3 आता है अब आप step 3 के अगर होगे आप check करोगे कौन सा stock अपने uptrend के अंदर आ रहा है यह वो company's थी जो आपने निकाली थी screener के थू watch list बनाई थी और जो uptrend में है उसमें आप investment कर सकते हो अब यहाँ पर क्या होगा कई बार आप देखोगे stock अपने uptrend में आया उसके बाद उसमें बहुत जबरदस returns दिये तो loss जो है stock market में inevitable है अगर आप कुछ भी ऐसा करोगे जिसमें returns आजा आ सकती है तो उसमें risk भी होता है तो अब आपका क्या होगा यहाँ पर आपका uptrend बना होगा बट आपका अगर यहाँ पर candle ने breakdown दिया और उसका low break होगे आप out होगे तो हो सकता आपका कुछ 2-4-5-10% का जितनी आपने investment उस stock में करी थी particularly वहाँ पर loss भी हो तो loss के लिए mentally ready रहना ठीक है ready रहना ऐसा नहीं कि loss नहीं होगा ठीक है तो यह हाँ पर यह जो strategy है investing की strategy से आप अच्छे stocks पिक करते हो कुछ stocks आपके portfolio में जो भी आपने investment करी है उस पैसे को double triple भी कर सकते हैं बट कई सरे stocks होगे जिसमें कुछ loss भी होगा और कई stocks होगे आप trend के बावजूद भी कुछ देर sideways अटके रहेंगे तो वहाँ पर आपको demoralize नहीं हो ना क्योंकि आपने उनको पहले fundamental analysis से ratio analysis से आपने find out कि वो अच्छी companies हैं अब आप क्या करने वाले हो आपके लिए एक छोटा सो homework है आप अपनी 10 stocks को pick करने वाले हो इस video के नीचे comment करने वाले हो और वो जो 13 साल के बच्चों ने कि 2 साल के बाद देखते हैं कि क्या returns गई तो आप एक fairly valued companies की definitely list नीचे दीजिए अगर आप देखो यह हमें नहीं पता लगेगा आप उसमें कव इन्वेस्मेंट करें वो आपकी choice है बट येस जितनी companies आज से 2 साल के बाद हम देखेंगे जो uptrend में गई हैं इस video के launch होने के बाद दो साल के बाद आप ट्रेंड में गई उन्होंने क्या रिटर्न्स दिये और मैं आपको जिनूरली बता रहे हैं यह वी शॉक्ट तो सी दिल भी गूड रिटर्न्स पिकसा नो दा मार्केट में ट्रेंड में पैसा बनता है तो हमने क्या किया यहां पर fundamental analysis और technical analysis को जोड़ दिया हम यह नहीं कहा रहे हैं यह हम यह नहीं कहा रहे हैं हम दोनों को use कर रहे हैं और दोनों को use करने में हमारा ज़दा benefit हो सकता है बाकी manager से पता है कि मैं penny stocks investing का कोई fan नहीं हूँ पर हो सकता है आप मैंसे कुछ लोग पसंद करते हो तो फिर भी मैंने आपको एक approach दे दी है so I hope this video was valuable for a lot of people अगर आपको एक video अच्छे लगी तो एक थमसब जरूर दीजेगा आपको इस video में सबसे अच्छा क्या लगा वो भी comment करके बताएगा आपको story से कुछ सीखने को मिला क्या सीखने को मिला वो भी आपता सकते है so there is a lot to tell in comment section below finally अगर आपने subscribe नहीं के subscribe कर लीजे bell icon पर click कर दीजे आप free में जाके dmata.com खुल पा सकते है link description or pinned comment में मिल जाएगा I will see you in the next video till the time you go self-made and jahen